दोस्तों, वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर करें। दोस्तों, आपकी प्यार और सपोर्ट की हमें बहुत ही जरूरत है। हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका जियो न्यूज में। दोस्तों, इस वीडियो में आपको देखने को मिलेंगे सभी बड़ी खबरें, मुख्य समाचार, Today Breaking News के रूप में। तो दोस्तों, यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद घंटी बटन को जरूर से दबा दें ताकि हम जो भी वीडियो डालें आप तक पहुंची रहे। तो दोस्तों, शुरू करते हैं आज की सबसे बड़ी खबर के रूप में। तो दोस्तों, आज की सबसे बड़ी खबर है, दोस्तों वीडियो को एक लाइक जरूर कर दे। दोस्तों, मोदी के प्रधानमंत्री बनते ही अब दिखेगा एक्शन। मोदी के तीन धमाकेदार प्लान। जी हाँ दोस्तों, प्रधानमंत्री narendra modi के शपथ ग्रहण के बाद ही मोदी तीन योजनाओं का शिलान्यास कर सकते हैं। जी हां दोस्तों, प्रधानमंत्री narendra modi की पहली योजना भारतीय अर्थव्यवस्था को दुरुस्त करने की होगी। सरकार इस बार देश की अर्थव्यवस्था को पांच ट्रिलियन का बनाने का पूरा फोकस कर रही है। मोदी सरकार इस लक्ष्य को पाने के लिए देश की बुनियादी ढांचे का विकास करेगी। इसके लिए सौ करोड़ रुपए खर्च किए जाएंगे। जी हां दोस्तों, मोदी सरकार का दूसरा प्लान कृषि की हालत सुधारना होगा। मोदी की दूसरी योजना कृषि और ग्रामीण इलाकों के लिए पच्चीस लाख करोड़ लगाने की है। मोदी ने यह दावा किया था कि दो हज़ार बाईस तक किसानों की आय दोगुनी किए जा सकते हैं और इस वजह से किसानों के लिए यह बड़ा प्लान हो सकता है। आपको बता दें कि मोदी का तीसरा जो प्लान है वो आम आदमी के लिए सबसे राहत देने वाला हो सकता है। यह योजना है डीजल और पेट्रोलियम की जीएसटी के दायरे में लागू करने की। जी हां दोस्तों, मोदी सरकार सौ दिन के अंदर इसकी घोषणा कर सकती है। अगर यह ऐसा होता है तो आम आदमी की जेब में हर महीने अच्छी खासी बचत हो पाएगी। जी हां दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, ट्रंप के साथ दूसरे शिखर वार्ता विफल रहने से बौखलाया किम जोंग उन ने अपने विशेष दूत को गोलियों से भुनवाया। जी हां दोस्तों, उत्तर कोरिया के नेता किम जोंग उन और अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप के बीच हुए दूसरे शिखर सम्मेलन के विफल रहने के बाद उत्तर कोरिया इतना तिलमिला गया था कि उसने अमेरिका में अपने विशेष दूत को मौत के घाट उतार दिया। जी हां दोस्तों, दक्षिण कोरियाई समाचार पत्र चोंगसू इब्बो के मुताबिक किम होल चुल, जिन्होंने हनोई वार्ता की आधारशिला रखी और किम जो उनके साथ उनके निजी ट्रेन में सफर भी किया था, को फायरिंग दस्ते द्वारा गोलियों से भून दिया गया है। उत्तर कोरिया यह मानता है कि इस बैठक में विफलता को लेकर के उन्होंने सर्वोच्च नेता के साथ विश्वासघात किया है। अखबार के एक अज्ञात सूत्र के हवाले से बताया गया है कि किम होल चुल को मार्च में मिमिंग हवाई अड्डे पर चार वरिष्ठ विदेश मंत्रालय के अधिकारियों के साथ एक जांच के बाद मौत के घाट उतार दिया गया था और अन्य अधिकारियों के नाम नहीं बताया गया था। किम होल चुल फरवरी में हनोई शिखर सम्मेलन में अमेरिका के विशेष प्रतिनिधि स्टीफन बेजू के समकक्ष थे। हालांकि दक्षिण कोरिया के एकीकरण मंत्रालय जो अंतर कोरियाई संबंधों को देखता है, इस रिपोर्ट के टिप्पणी से वो इनकार कर दिया है। आपको बता दें कि अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप और उत्तर कोरिया के सर्वोच्च नेता किम जोंग उन के बीच शिखर सम्मेलन बिना किसी समझौते के समाप्त हो गया था। वाशिंगटन द्वारा आर्थिक प्रतिबंधों में राहत देने के लिए प्योंगयांग की मांग को खारिज किए जाने के बाद शिखर सम्मेलन समाप्त हो गया था। किम जोंग उन दो दिवसीय शिखर सम्मेलन तय करते समय खत्म होने के बाद जब वियतनाम की राजधानी से संवाददाताओं से संबोधित कर रहे थे तो उसमें ट्रंप ने कहा था कि वह उत्तर कोरिया नेता के साथ परमाणु निरस्त्रीकरण समझौते पर हस्ताक्षर करने के पीछे हट गया है, क्योंकि वे प्योंगयांग पर आर्थिक प्रतिबंधों को हटाने के लिए समझौता पर नहीं पहुंच सके।
वियतनाम में हनोई के दोनों नेताओं के बीच हुआ दूसरा शिखर सम्मेलन सिंगापुर के इसी बीच बैठक के आठ महीने के बाद हुआ था। जी हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर, rahul गांधी ने जिसे बताया मुद्दा वो रफाल पहुंचा कांग्रेस मुख्यालय के सामने। जी हां दोस्तों, लोकसभा चुनाव 2019 में कांग्रेस अध्यक्ष rahul गांधी ने रफाल सौदे को लेकर के केंद्र की मोदी सरकार पर जमकर हमला किया। उन्होंने रफाल सौदे में भ्रष्टाचार का आरोप लगाते हुए प्रधानमंत्री narendra modi पर उद्योगपति अनिल अंबानी की मदद करने का भी आरोप लगाया था। देश की रफाल जेट की पहली खेप इसी साल आने की उम्मीद है। इससे पहले ही भारतीय वायुसेना अध्यक्ष air chief marshal B S Dhanoa के सरकारी आवास से बाहर एक लड़ाकू विमान की एक प्रतिकृति लगाई है। दिलचस्प बात यह है कि बी एस धनोआ का घर कांग्रेस अध्यक्ष मुख्यालय के एकदम ठीक में बगल में है। देश की शीर्ष अदालत में फ्रांस में हुए 36 रफाल लड़ाकू विमान समझौते पर सरकार को क्लीन चिट दी गई है। अगर सब कुछ सही रहा तो जल्द ही हमारी वायुसेना ने यह लड़ाकू विमान शामिल हो जाएंगे। इसकी धारा और रफ्तार गुणात्मक वृद्धि होगी। रफाल से आने पर हमारे पड़ोसी देशों से मुकाबले होंगे। ऐसे में यह जरूरी होगा कि यह पूरा समझौता क्या है। आपको बताते हैं कि यह हमारी सबसे ताकत बन जाएगी। इस समझौते के तहत 50% का एक ऑफसेट नियम भी लागू किया गया, जिसके तहत फ्रांस समझौते की मूल कीमत यानी 7.87 अरब यूरो से 30% हिस्से को भारत की मिलिट्री एरोनॉटिक्स संबंधित रिसर्च कार्यक्रमों में निवेश करेगा। कुल कीमत का 20% फ्रांस भारत में रफाल कल पुर्जों के उत्पादन में निवेश करेगा। सितंबर 2016 में मोदी सरकार ने फ्रांस से 7.87 यूरो यानी करीबन अंठावन हजार करोड़ रुपए में 36 लड़ाकू विमान खरीदने का समझौता किया था। सरकार ने दावा किया था कि इस समझौते में फ्रांस द्वारा मांगी जाने वाली मूल कीमत 32.8 करोड़ यूरो की बचत हो जाएगी। 15% कीमत का भुगतान अग्रिम किया जाना होगा। यह समझौता रफाल को लेकर के शुरुआती बातचीत के बाद मूल पैकेज के दूसरे हथियारों को भी शामिल किया जाएगा। दोस्तों वीडियो को एक लाइक जरूर करें। दोस्तों निर्मला सीतारमन ने बनाया इतिहास, रक्षा मंत्री के बनी देश की पहली पूर्वकालिक वित्त मंत्री। जी हां दोस्तों, पूर्व वित्तकालिक निर्मला सीतारमन को नया वित्त मंत्री बनाया गया है। देश की पहली रक्षा मंत्री निर्मला सीतारमन ने एक बार फिर से इतिहास रच दिया है। वे भारत की पहली पूर्वकालिक वित्त मंत्री बन गई हैं। इससे पहले प्रधानमंत्री रहते हुए इंदिरा गांधी ने 1970 से 1971 के बीच वित्त मंत्री का अतिरिक्त कार्यभार संभाला था। ऐसे में पूर्वकालिक वित्त मंत्री बनकर के निर्मला सीतारमन ने एक बार फिर से इतिहास रच दिया है। इससे पहले कार्यकाल के पूर्वकालिक रक्षा मंत्री का पद संभालकर निर्मला सीतारमन ने इतिहास रच दिया था। इससे पहले निर्मला सीतारमन के पास रक्षा मंत्रालय था, जिसके साथ अब राजनाथ सिंह को सौंप दिया गया है। वहीं निर्मला सीतारमन को मिला वित्त मंत्रालय अरुण जेटली के पास था और अरुण जेटली की बीमारी के चलते मोदी सरकार का अंतरिम बजट कार्यवाहक वित्त मंत्री पीयूष गोयल ने पेश किया था। आपको बता दें कि निर्मला सीतारमन के सामने बहुत बड़ी चुनौती होगी कि वो भारतीय अर्थव्यवस्था को मजबूत देना उनका सबसे महत्वपूर्ण काम होगा।
निर्मला सीतारमन को अगले महीने बजट पेश करना है। इससे पहले उन्हें बढ़ती महंगाई, बढ़ती तेल की कीमत, रुपए की कमजोरी जैसे मुद्दों को सामना करना होगा। जी हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, जल्द ये बड़े और कड़े फैसले ले सकती है मोदी सरकार। एयर इंडिया समेत बयालीस सरकारी कंपनियों का निजीकरण संभव। जी हाँ दोस्तों, प्रधानमंत्री narendra modi और उनके मंत्रिमंडल कल उन्होंने शपथ ले चुके हैं। आपको बता दें कि नई सरकार सौ दिनों के आर्थिक सुधार के लिए बड़े और कड़े फैसले ले सकती है। इसमें से घाटे की जूझ रही सरकारी एयरलाइंस एयर इंडिया समेत बयालीस कंपनियों के निजीकरण के लिए किए जाने का फैसला भी संभव है। पिछले दिनों इस संबंध में एविएशन मिनिस्ट्री ने भी संकेत मिले थे। इसके मुताबिक मंत्रालय एयर इंडिया को पूरी तरीके से प्राइवेट प्लेन के हाथों सौंपने की तैयारी कर रहा था। ऐसे में भी यह भी कहा जा सकता है कि उसकी शुरुआत इसी साल अगस्त या सितंबर महीने से हो सकती है। इससे पहले भी सरकार ने एयर इंडिया के हिस्सेदारी बेचने की तैयारी हुई है, लेकिन कोशिश विफल रही थी। आपको बता दें कि सरकार एयर इंडिया में 25 फीसदी हिस्सा रखना चाहती है और 75 फीसदी हिस्सा बेचना चाहती है, लेकिन इस शर्त की वजह से एयर इंडिया को कोई निवेशक नहीं मिलेगा। अगर किसी कंपनी में किसी का 25 फीसदी या उससे ज्यादा शेयर होता है तो यह कंपनी के फैसले को प्रभावित करने में सक्षम रहेगा। इसी वजह से सरकार द्वारा 25 फीसदी हिस्सा अपने पास रखने के फैसले निवेशकों को नहीं माना है। एयरलाइंस पर लगभग पचपन हजार करोड़ रुपए का कर्ज है, जिसमें से तीस हजार करोड़ का कर्ज एसपीवी को ट्रांसफर किया जा चुका है। जी हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, बड़ी डिजिटल कंपनियों से टैक्स वसूलने के लिए नीति बनाएंगे जी ट्वेंटी देश। जी हाँ दोस्तों, जी ट्वेंटी देश इंटरनेट क्षेत्र में कारोबार करने वाले दुनिया भर के दिग्गज डिजिटल कंपनियों के लिए नई कर नीति बनाने की तैयारी कर रहे हैं। इसमें से किसी कंपनी का टैक्स लगाने अधिकार उस देश को दिया जाएगा जहां वह कारोबार कर रही है। अगले महीने होने वाले जी ट्वेंटी देशों के शीर्ष नेताओं के सम्मेलन में इस पर अंतरिम सहमति बन जाएगी। जापान के शीर्ष बिजनेस अखबार में बृहस्पतिवार को एक छपी रिपोर्ट में कहा गया है कि जापान के फुकुओका शहर में अगले महीने होने वाले बैठक में इस नीति पर जी ट्वेंटी देश के सभी सदस्यों, देश के वित्त मंत्री हस्ताक्षर करेंगे। आम सहमति बनने के बाद अंतिम करार 2020 तक तैयार कर लिया जाएगा। हालांकि अभी तक इसका फैसला नहीं हुआ है कि यह नीति किस पर काम करेगी। कवायद यह लगाई जा रही है कि कई नीति के तहत कंपनियों को कर के रूप में अपने राजस्व का हिस्सा उस देश को देना होगा जहां उसके उपभोग। हालांकि टैक्स किस तरीके के एकत्र किया जाएगा और इसका बंटवारा कैसे होगा, इस पर आर्थिक और विकास संगठन की अंतिम रूप फैसला बाकी है। नई कर नीति पर भारत जैसे देशों को बड़ा फायदा मिल सकता है। नई नीति के इस बात पर जोर दिया जाएगा कि कौन वैश्विक कंपनी अपने टैक्स की गणना और भुगतान उस देश में लगाने वाली दर के हिसाब से नहीं करेगी। इसका मुख्यालय है कि वह कंपनी को टैक्स का भुगतान जिस देशों में कारोबार स्थित है उसके हिसाब से देना होगा। इसकी गणना उस देश के कंपनियों के उपभोक्ताओं की संख्या पर आधारित करेगी। ऐसे में भारत को बहुराष्ट्रीय कंपनियों से अरबों का टैक्स मिलने का रास्ता खुल गया है। इस नई नीति का सबसे ज्यादा फायदा असर गूगल, एप्पल, फेसबुक, अमेजॉन जैसी कंपनियों पर होगा। इसके अलावा Microsoft, Snap, Alibaba, Tencent, Netflix, Booking, eBay, Uber, Flipkart, Twitter जैसी दो दर्जन से ज्यादा बहुराष्ट्रीय कंपनियां नए कानून के दायरे में आएंगी। जी हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, जल्द मानसून देगा दस्तक, 48 घंटे में हो सकता है जोरदार बारिश। जी हाँ दोस्तों, इस बार देश में मानसून जल्दी दस्तक दे सकता है। मौसम विभाग ने यह जानकारी दिया है कि अ-, अगले 48 घंटे में पहली बारिश शुरू हो सकती है। इससे कई राज्यों की चिलचिलाती धूप में लोगों की राहत मिल जाएगी। मौसम विभाग के मुताबिक बंगाल की खाड़ी के दक्षिण हिस्से में आने वाली हवाओं से मानसून के आगे बढ़ने और उसे मजबूत होने की उम्मीद मिल सकती है। ये स्थिति अगर होती है तो अगले 48 घंटे में पश्चिम बंगाल, बिहार, अंडमान निकोबार में तेज बारिश हो सकती है। 30 और 31 मई के रफ्तार के बाद अब 1 जून या से लेकर के 5 जून तक तेज बारिश की संभावना हो सकती है। इसे मौसम विभाग ने कहा है कि अगले 6 जून को केरल में पहुंचेगा, लेकिन अब बंगाल की खाड़ी में आने वाली हवाओं से मानसून जल्दी दस्तक देगा। मानसून जल्दी ही छत्तीसगढ़, महाराष्ट्र, तमिलनाडु के कुछ हिस्सों में दस्तक दे सकता है। यह लगभग संतानवे फीसदी बारिश होने की संभावना है। यह सामान्य बारिश भारत में होती है और यह अच्छी हो सकती है और किसानों के लिए बहुत ही खुशी का मौका होगा।